फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए 10 मिनट में बनने वाली एक बहुत ही स्वादिष्ट और दानेदार मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ। इस मिठाई को हम बिना घी के, बिना चाशनी के बनाने वाले हैं। खाने में बहुत टेस्टी बनती है और मेरी हमेशा कोशिश होती है कि आपके साथ ऐसी रेसिपी शेयर करूँ जिसे ईजिली हर कोई बना सके। तो I hope आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगेगी। अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कप लिया पनीर। आ, ये वाला जो पनीर है ना मैंने घर पर बनाया हुआ है। आप मार्केट का पनीर भी इसके लिए यूज़ कर सकते हैं और पनीर को ना इस तरह से क्रश कर लीजिएगा। थोड़ा सा हाथों से आपने इसको मसल लेना है और इसका नाप देखिए मैं आपको करके दिखा रही हूँ। एक कप हमने इसके लिए पनीर ले लिया है और इसके बाद हम इसमें आधा कप डालेंगे दूध। उबला हुआ दूध मैं इसमें डाल रही हूँ, आप नॉर्मली कोई भी दूध इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसको पनीर को जो दूध में ऐसे अच्छी तरह से मिला देंगे। गैस का फ्लेम है हमने लो टू मीडियम रखना और ऐसे ना आप चम्मच से इसको ऐसे अच्छी तरह से मैश करते जाइएगा। इसको जैसे मसलते हैं ना इस तरह से करते जाइएगा, ये देखिए, और जिससे ना पनीर दूध में बहुत ही अच्छी तरह से घुल जाएगा। इसके बाद हम इसको है जो थोड़ी देर के लिए ऐसे ही लगातार चलाते हुए पकाएंगे। आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, इसको ऐसे ही लगातार चलाते रहना है। और जैसे जैसे हम इसको चलाते जाएंगे ना धीरे धीरे ये थोड़ा गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। तो हम इसको तब तक ही पकाएंगे जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा नहीं हो जाता। जैसे हम दूध इसमें डालते हैं ना थोड़ा लिक्विड ही सा हो जाता है। जब ये हल्का सा गाढ़ा हो जाएगा तो आधा कप हमने इसमें डाली है चीनी और चीनी को भी हम इसमें अच्छी तरह से मिला देंगे। मीठा आप चाहें तो एक से दो चम्मच ज़्यादा भी कर सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। और जैसी चीनी इसमें मेल्ट होना शुरू होएगी ना, घुलना शुरू होगी, एक बार वो अपना पानी छोड़ देगी तो मिक्सचर हमारा फिर लिक्विड ही हो जाएगा। तो अभी हम इसको गाढ़ा होने तक थोड़ी देर के लिए और पका लेंगे। और ये देखिए मिक्सचर पहले से काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अब हम इस टाइम पे इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच milk powder. Milk powder आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं और milk powder को ना आप स्किप मत कीजिएगा, इससे आपकी मिठाई का टेस्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा। तो milk powder को भी हमने इसमें जो मिला दिया है। अभी देखिए अभी भी मिक्सचर है थोड़ा लिक्विड ही सा ना, तो अभी हम इसको थोड़ी देर के लिए और पका लेंगे। और अगर आप चाहें तो आपको इलायची का फ्लेवर अच्छा लगता है तो इस टाइम पे आप इसमें वो भी डाल सकते हैं। तो अभी ये देखिए जैसे जैसे हम इसको पकाते जा रहे हैं ना, मिक्सचर पहले से जो गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया और जब ये कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट कर देंगे ना, ये देखिए इस तरह से होना शुरू हो जाएगा ना, तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। ओवर कुक हमने इसको बिल्कुल नहीं करना, ज़्यादा आपने इसको नहीं सुखाना, बस जब ऐसा टेक्सचर आ जाए तो तब आपने गैस का फ्लेम है जो बंद कर देना। आ, इसके बाद हम इसको है जो ये देखिए इसने पैन को छोड़ दिया ना, इसके बाद हम इसको है दो बराबर हिस्सों में बांट लेंगे। गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया है। अब अब मैं इसको है जो दो कलर में बना रही हूँ, आप चाहें तो इसको केवल वाइट भी बना सकते हैं या फिर पूरी मिठाई है जो उसको भी कलरफुल बना सकते हैं। तो हमने इसको बराबर हिस्सों में बांटकर एक हिस्सा जो इसका वाइट रखा है उसको एक प्लेट में निकाल लिया। जो बाकी बचा हुआ पोर्शन है इसमें मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ येलो फूड कलर। आप जिस भी कलर में बनाना चाहें वैसे इसमें जो कलर डाल सकते हैं। तो ये वाला कलर भी हमने इसमें अच्छी तरह से मिला दिया है।
और कलर मिलाने के बाद ना हम इस मिक्सचर को भी है जो एक प्लेट में निकाल लेंगे और इनको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तो अभी ये देखिए, ये वाला जो मिक्सचर है मैंने इसको भी प्लेट में निकाल लिया और इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे। जब ये हल्का सा गर्म रह जाएगा उसके बाद हम इसकी मिठाई बनाएंगे। और इसी तरह से एक प्लेट में हमने वाइट वाला पोर्शन है जो रख दिया। और मिठाई आप देखिए इसकी जैसे भी चाहें, जिस भी शेप में चाहे बना सकते हैं। मैंने इस तरह से एक कुकी कटर लिया और एक ये ना प्लास्टिक का मेरे पास ढक्कन पड़ा था उसको मैंने कट कर लिया। आप इस तरह से भी मोल्ड बना सकते हैं। तो अब हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इस मोल्ड में इस तरह से इसको हाथों से दबाते हुए ना सेट कर देंगे। अच्छी तरह से आपने दबाना अगर इसको मोल्ड में बना रहे हो, और अगर हाथों से ही चाहो तो वैसे भी पेड़े की शेप दे सकते हो। तो ये हमने एक पेड़ा इसका बना लिया है। इसी तरह से बाकी सारे पेड़े हैं हम वो भी बनाकर तैयार कर लेंगे। आ, मैंने कुछ पेड़े हैं जो वो वाइट बनाए हैं और कुछ पेड़े हैं जो वो हम इस तरह से येलो बनाएंगे। तो ये देखिए बहुत ही ईजिली ये मोल्ड में से निकल रहा है। इसी तरह से हम बाकी सारे जितने भी पेड़े हैं ना वो भी सारे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने ये सारे पेड़े बना लिए और मैंने इनके ऊपर देखिए थोड़ी सी टूटी फ्रूटी लगाई है और साथ में लगाया केसर के धागे, जिससे लुक बहुत प्यारी आ रही है। और ये हमने वाइट पेड़े बना लिए हैं। और अभी मैं आपको ना तोड़कर इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। ये देखिए, आपको देखकर ही पता चल रहा होगा कितनी दानेदार हमारी ये वाली मिठाई है जो बनकर तैयार हुई है। और बनाने में इसको आपको बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला, ना ही ज़्यादा इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है। तो I hope आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।